इसको खोल के दिखाने वाला हूँ कि ये कैसे काम करता है और इसके अंदर क्या क्या होता है। एक बार आप वीडियो में बने रहें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे कि Contactor क्या होता है, कैसे काम करता है ये, और Contactor हमें हम कहाँ पे यूज़ करते हैं और कितने टाइप के Contactor होते हैं। आज इसका Working Principle वगैरह सब कुछ देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये Contactor हमारा क्या होता है। फ्रेंड्स, ये एक इलेक्ट्रिक स्विच है जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी मतलब कि बिजली देने के बाद ये ऑन ऑफ करता है सर्किट को। तो ये एक इलेक्ट्रिक स्विच है। यहाँ से इसके अंदर इलेक्ट्रिक सप्लाई देंगे, बिजली की सप्लाई देंगे, तब ये ऑन ऑफ होगा। आपने देखा होगा कि घरों में जब हम लाइट को ऑन करते हैं तो वो एक मैकेनिकल स्विच है जिसको हम हाथ से प्रेस करेंगे और वो ऑन हो जाएगा, तो वो मैकेनिकल स्विच है। अगर इसके अंदर इलेक्ट्रिक देंगे, इलेक्ट्रिक सप्लाई देंगे, तब जाके ये ऑन होता है, तो ये इलेक्ट्रिक स्विच है। ठीक है, तो अभी नेक्स्ट ये आता है कि ये Contactor यूज कहाँ पे होता है। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि अगर इंडस्ट्री या कंपनी वगैरह में काम कर रहे हैं तो आप ये basically star delta, D O L starter, reverse forward, V F D, soft starter, काफ़ी जगह पे ये स्टार्टर, मोटर के स्टार्टर होते हैं, वहाँ पे इसको इस यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। अभी इसको देख लेते हैं कि ये काम कैसे करता है। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम ये बता ये बता देता हूँ आपको कि इसके अंदर दो तरह की सप्लाई यूज़ होती है फ्रेंड्स। ठीक है, एक तो पावर सप्लाई, पावर सप्लाई का और कंट्रोल सप्लाई। ठीक है, कंट्रोल सप्लाई तो फ्रेंड्स इसके अंदर यहाँ पे ए, ए वन और ए टू के अंदर कनेक्ट की जाती है, जो कि इस Contactor को ऑन करने के काम आती है। ठीक है, और जो power supply, three phase supply हम इसके अंदर कनेक्ट करते हैं वो यहाँ पे एक दो तीन जो टर्मिनल है, L one, L two, L three, ये इनपुट है इसके और ये इधर के आउटपुट है। तो यहाँ से हम इसकी पावर सप्लाई कनेक्ट करेंगे और यहाँ से यूज कर आउटपुट लेंगे। वो सप्लाई को ऑन करने के लिए हम कंट्रोल सप्लाई इसके अंदर देते हैं, इसकी कॉइल के अंदर। ठीक है, और अभी आपको ये पता लग गया होगा कि इसके अंदर दो सप्लाई आती हैं, पावर और कंट्रोल। कंट्रोल इस Contactor को कंट्रोल करने के लिए, पावर हमारी यूज़ करने के लिए। जो Contactor है इसके अंदर एक कॉइल होती है। ठीक है, कॉइल के अंदर जब सप्लाई जाती है 220 वोल्टेज मैग्नेट बनता है, तो क्या होता है वो एक प्लंजर होता है, उसको खींच लेता है। खींचने से क्या होता है, इसका जो इसका सर्किट है वो क्लोज हो जाता है। ठीक है, मैं आपको एक डायग्राम की सहायता से समझा देता हूँ। जैसे कि इसके अंदर फ्रेंड्स एक कॉइल है ये, ठीक है, कॉइल के इसके अंदर दो दो टर्मिनल हैं, आप देख सकते हैं इसके A one, A two, A two, A one. ठीक है, तो ये दोनों साइड में से आप किसी भी साइड में कनेक्ट कर सकते हैं, इधर से भी कर सकते हैं या फिर इधर से भी कर सकते हैं, या ए वन इधर का ले सकते हैं और ए टू इधर का ले सकते हैं, या ए वन इधर का ले सकते हैं या फिर ए टू इधर का ले सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे तो बता देता हूँ, इसके अंदर ये A one, A one, A two, A two और बीच में सप्लाई है, मतलब कॉइल है। यहाँ से अगर हम सप्लाई देंगे तो ये कॉइल ऑपरेट होगी, कॉइल ऑपरेट होगी तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड बनेगा तो ये अपने साइड में कुछ प्लंजर होगा तो उसको प्लंजर को खींचेगा। मैं आपको इसको खोल के दिखाने वाला हूँ कि ये कैसे काम करता है और इसके अंदर क्या-क्या होता है। एक बार आप वीडियो में बने रहें।
ठीक है फ्रेंड्स, और इसके जो पॉइंट है, जो ऊपर के पॉइंट है फ्रेंड्स ये वाले, इनको भी मैं आपको समझा देता हूँ। तो आप ये देख सकते हैं, ये इनपुट हो गया हमारा L one, L two, L three और T one, T two, T three ये आउटपुट है। तो इसके अंदर कुछ इस तरह से ये स्ट्रिप दी हुई है, ठीक है। जब इस कॉइल के अंदर सप्लाई आएगी तो क्या होगा, ये प्लंजर से इसके अंदर मैग्नेटिक बनेगी, मैग्नेट बनेगा तो ये इसके इस प्लंजर को अपनी साइड खींच लेगी, अपनी साइड खींचेगी तो ये टर्मिनल और ये टर्मिनल क्लोज सर्किट हो जाएगा ये पूरा का पूरा, ठीक है। अभी मैं आपको खोल के दिखाऊंगा जब आपको पता लगेगा। तो उसमें क्या है, जब हम इधर से आर वाई बी तीन सप्लाई दे रहे हैं तो वो जब ये क्लोज हो जाएगा सर्किट तो ये इधर से आउटपुट हमें मिलनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये इस तरह से काम करता है। इसके अंदर एक स्प्रिंग होता है, नॉर्मल पोजीशन पे जब इसके अंदर सप्लाई नहीं देते हम तो वो स्प्रिंग की वजह से ये ओपन रहता है। नॉर्मल पोजीशन पे हमारा Contactor है वो ओपन ही रहेगा। तो अभी हम इसको खोल के दिखा देते हैं आपको। तो ये आप देख सकते हैं, इधर से दो इसके स्क्रू लगे हुए हैं जो इसको खोल लेंगे हम। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर कॉन्टैक्ट है जो ओपन क्लोज हो रहे हैं, ठीक है। इसको हम थोड़ा अच्छे से खोल लेते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हमने इसको ओपन कर लिया है। जैसे कि मैंने आपको बताया था इसके अंदर एक स्प्रिंग होता है, तो ये वाला स्प्रिंग वो ये स्प्रिंग है जो कि इसको ऊपर की साइड ऐसे करके दबा के रखता है, ठीक है, इसको दबा के रखता है। जब इसको मैग्नेट बनती है तो इसको इधर खींच लेती है, ठीक है, इस तरह से। और ऊपर के जो कॉन्टैक्ट हैं आप देख सकते हैं इस तरह से क्लोज हो जाते हैं, अपने सर्किट को क्लोज करते हैं। तो इसकी कॉइल फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इसकी कॉइल है, इसको आसानी से आप निकाल भी सकते हैं। आपको यहाँ पे निकाल के दिखा देता हूँ। अगर ये मान लो कॉइल जल जाती है या ख़राब हो जाती है तो इसको आप चेंज, चेंज कर सकते हैं। मान ले, मान लीजिए ये किसी कंडीशन के कारण कॉइल जल जाती है तो इसको चेंज कर सकते हैं आसानी से, मॉडल के हिसाब से आप इसको मंगवा सकते हैं। तो इसके ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ भी है 220 वोल्टेज की कॉइल है ये, ठीक है। तो मैंने आपको जैसे बताया था डायग्राम के अंदर फ्रेंड्स, ये दो दो होती है, तो इधर से ये A one, A one, A two, A two, इस तरह से है ये, देख सकते हैं आप ये, ठीक है। ये इसकी कॉइल है, जब इसके अंदर सप्लाई जाती है तो मैग्नेट बनती है, मैग्नेट इसके अंदर बनेगी। जब ये देख सकते हैं आप, ये इसके अंदर मैग्नेट बनेगी तो ये जो ये प्लंजर है इसको अपनी साइड इस तरह से खींच लेगा, और जब इसके अंदर सप्लाई होगी तो जब इसके अंदर सप्लाई चली जाएगी तो ये स्प्रिंग इसको ऊपर की साइड कर देगा और सर्किट को ओपन कर देगा, ठीक है। ये इस तरह से। अभी मैं इसके अंदर सप्लाई आपको दे के दिखाऊंगा। एक दूसरा Contactor है मेरे पास, उसको खोल के दिखा देता हूँ। ये थ्री पोल का है फ्रेंड्स, इसके अंदर तीन पोल हैं, वन टू थ्री, ठीक है। मैं आपको एक चार पोल का Contactor है उसको दिखाने वाला हूँ अभी। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप, ये चार पोल का हमारे पास एक दो तीन चार, चार इनपुट है, चार आउटपुट है, ठीक है। तो इस Contactor के अंदर मैं अभी सप्लाई आपको दे के दिखाऊंगा। इसका भी ऊपर का केसिंग, इसका जो ऊपर का कवर है, इसको भी खोल के दिखा देता हूँ आपको, जिससे कि इसके अलग टर्मिनल हैं, उससे आपको पता लग जाएगा कि कैसे ऑन ऑफ हो रहा है ये। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसके अंदर के सर्किट, ये जो अंदर की जो स्ट्रिप है ये वाली, ये एक सर्किट को क्लोज कर देती है, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले सप्लाई देने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, इसके अंदर ए वन और ए टू के अंदर सप्लाई देनी है। ए वन के अंदर हम फेज़ वायर दे देंगे, ये ए वन है। इसके अंदर फ्रेंड्स दो अलग-अलग प्रकार की सप्लाई यूज़ करते हैं, कंट्रोल और पावर, ठीक है। ये बात ध्यान में रखनी है आपको। और न्यूट्रल को हम ए टू के अंदर कनेक्ट कर देंगे। जो कंट्रोल सप्लाई है वो सिर्फ इस Contactor को ऑन करेगी, न कि इसकी पावर को ऑन करेगी, ठीक है। तो इसके अंदर हमने सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है और इस एम सी बी सी के थ्रू हम इसको ऑन करेंगे। पीछे से सप्लाई को ऑन कर लेते हैं। तो पीछे से सप्लाई हमने दे दी है। अभी हम जैसे इसको ऑन करेंगे तो ये Contactor ऑन हो जाएगा। अभी देखते रहना आप, ठीक है। ये ऑन हो गया है। इस तरह से जब इसके अंदर मैग्नेट बनती है तो ये नीचे खींच लेता है, और जब इसके अंदर सप्लाई छोड़ेंगे हम तो वो स्प्रिंग जो है वो उसको ऊपर की तरफ धकेल देता है इस तरह से। तो ये Contactor कुछ इस तरह से काम करता है। फ्रेंड्स Contactor मैं आपको बता देता हूँ कि कितने टाइप के आते हैं। ये तो आपने देख लिया कि कैसे काम करता है, इसका Working Principle देख लिया आपने, और Contactor क्या होता है ये भी पता लग गया, और कहाँ पे यूज़ होता है ये भी पता लग गया। अभी Contactor की बारी आती है कि Contactor कितने टाइप के आते हैं। सबसे पहले तो इसकी कॉइल के हिसाब से बता देता हूँ आपको मैं, जैसे कि ये दो सौ बीस वोल्टेज का है, इसकी, इसकी जो कॉइल है दो सौ बीस वोल्टेज की है। ये दो सौ बीस वोल्टेज में भी आता है, एक सौ दस वोल्टेज में भी आता है, और चार सौ पचास वोल्टेज में भी आता है। चार सौ पचास वोल्टेज की कॉइल में भी आता है ये।
जहाँ पे हम न्यूट्रल वगैरह यूज़ नहीं कर रहे होते वहाँ पे थ्री फेज से दो फेज उठा के हम उसको कंट्रोलिंग सप्लाई से ऑन ऑफ करवाते हैं, तो वहाँ पे 415 वोल्टेज की कॉइल का यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स ये तो था वोल्टेज के हिसाब से। अभी हम बात कर लेते हैं इसकी, ये जैसे कि चार पोल का है, ये सिंगल पोल का भी Contactor आता है फ्रेंड्स, दो पोल का भी, तीन पोल का भी और चार पोल का भी। तीन पोल का हमने ये खोल के रखा हुआ ये वाला है, चार पोल का ये है और सिंगल पोल डबल पोल के भी Contactor आते हैं। तो फ्रेंड्स इस video me aapne देख लिया कि Contactor क्या होता है, इसका कैसे काम करता है, ये इसके कैसे कैसे टर्मिनल होते हैं, ठीक है। हमने इसको आपको एक पॉइंट खोल खोल के दिखा दिया है कि कैसे काम कर रहा है ये, और इसका Working principle आपने देख लिया और ये भी पता लग गया कि आपको ये कहाँ पे इस्तेमाल किए जाते हैं, star delta, dual starter, reverse forward, VFD, soft starter, वहाँ पे इसको इस्तेमाल किया जाता है मोटर के स्टार्टरों में, पैनलों में, ठीक है। और इसकी टाइप का पता लग गया वोल्टेज के हिसाब से और पोल के हिसाब से। तो फ्रेंड्स अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन आंसर, कोई भी सुझाव, कुछ भी किसी प्रकार का सुझाव सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करें, हम आपका आंसर ज़रूर बताएंगे। अगर आपका सुझाव है तो उसको भी हम ऑब्जर्वेशन करेंगे। तो दोस्तों आप फ्रेंड्स आपको कैसी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो आज की video में इतना ही। देखते रहिए, सीखते रहिए यूट्यूब चैनल। जय हिंद, वंदे मातरम।